हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक इंडिकेटर के बारे में बताऊंगा और इस पे कैसे काम करा जाता है और ये इंडिकेटर कैसे काम करता है उसके बारे में आपको मैं डिटेल में बताऊंगा। और पॉसिबल हुआ तो इस वीक में एक वीडियो बनाऊंगा लाइव ट्रेडिंग की इसी इंडिकेटर पे कि किस तरीके से अलर्ट्स लगाते हैं और किस तरीके से ऑटोमेशन ट्रेडिंग करते हैं। जिन लोगों को पता नहीं है उनको मैं बताना चाहता हूँ, ये हमारी वेबसाइट है NextLevelBot और हम ऑटोमेशन ट्रेडिंग कराते हैं। आप हमारी वीडियो देख सकते हो यूट्यूब चैनल पे एंड आप देख सकते हो कि कहाँ कहाँ हम ऑटोमेशन ट्रेडिंग कराते हैं, कौन कौन से ब्रोकर सपोर्ट करते हैं और आपको फिर ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर सकते हो। अच्छा चलो मैं आ जाता हूँ अपने चार्ट पे। चार्ट पे मैंने अभी येस बैंक का चार्ट खोल रखा है 15 मिनट के टाइम फ्रेम के अंदर। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं मैं जो काम करूंगा किस तरीके से करूंगा। ये मेरी वॉच लिस्ट है, वॉच लिस्ट के अंदर 50 स्टॉक पहले से ऐड है जो निफ्टी 50 के अंदर ऐड है। और इसके अंदर मैं वो चीज़ें नहीं दिखाऊंगा आपको फिल्टर करके कि इस पे कितने बढ़िया सिग्नल आ रहे हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप, मैंने प्राइस पे जैसे ही क्लिक करा तो जो सबसे हाईएस्ट प्राइस होता है वो शो होने लगेगा आपको निफ्टी 50 के अंदर, और जैसे ही दोबारा क्लिक करूंगा तो सबसे लोएस्ट प्राइस जो होता है वो शो होने लगेगा। तो मैं नंबर वारी से ये जो लोएस्ट प्राइस है येस बैंक बीस रुपये का है, इससे आपको इस इंडिकेटर के सिग्नल दिखाऊंगा और किस किस तरीके से सिग्नल देता है और किस तरीके से काम करता है ये डिटेल में बताऊंगा। तो वीडियो बनने वाली है काफी लंबी, तो इसे आप ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैं इस इंडिकेटर को लगा देता हूं और इंडिकेटर को लगाने के बाद ये इंडिकेटर का नाम है एडवांस मल्टी ब्रेकआउट। जैसे मैं इंडिकेटर को अप्लाई करता हूं तो अप्लाई करने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखता है। मैं पहले आपको बाय डिफॉल्ट दिखा देता हूं। जब आप इस इंडिकेटर को लगाओगे तो कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब जो आप ये ऑरेंज लाइन देख, सॉरी जो ये आप पर्पल लाइन देख रहे हो ये क्या है? ये ओपनिंग रेंज लाइन है। ओपनिंग रेंज के लिए मैं क्या करता हूँ, एक सेटिंग में जाता हूँ। सेटिंग में जाने के बाद इसके अंदर जाने के बाद सेशन ब्रेकआउट लगा देता हूं, जिससे कि जब मार्केट ओपन होती है वहां पर एक हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइन आ गई है, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि मार्केट कितने बजे ओपन हुई। तो ये जैसे नौ नौ बज के पंद्रह मिनट की कैंडल है, आप नीचे देखोगे तो टाइम भी दिखेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपको टाइम दिखेगा। तो आप नीचे देखिए 14 जुलाई नौ बज के पंद्रह मिनट की कैंडल है। तो ये वर्टिकल जो लाइन है आपको ये सेशन बता रही है कि किस टाइम से किस टाइम तक मार्केट चली है। तो ये इंडिकेटर बाय डिफॉल्ट इस तरीके से शो होता है। अब इस इंडिकेटर के अगर हम सेटिंग में जाएं, ये रहा इंडिकेटर, इंडिकेटर के अगर हम सेटिंग में जाएं तो बाय डिफॉल्ट इसके अंदर orb ऑन होता है। orb मतलब ओपनिंग रेंज, बी भी नहीं है, ब्रेकआउट नहीं है ये। तो ओपनिंग रेंज इसके अंदर शो होती है, फर्स्ट कैंडल का हाई, फर्स्ट कैंडल का लो। तो हमने 15 मिनट की कैंडल लगा रखी है, तो ये पर्पल लाइन दिखा रहा है कि भाई आज का जो फर्स्ट कैंडल थी उसका हाई ये था और ये लो था। इससे हमारा कोई मैटर नहीं है, ये एक बेसिक है, बस एक लॉजिकल है कि हाँ इसके लॉजिक पे हमें काम करना है। तो सबसे पहले जब आपके पास ये ऑन होता है तो हम क्या करते हैं, हम इसके सारे सिग्नल ऑन कर देते हैं। इसके अंदर चार टाइप के सिग्नल होते हैं, फोर टाइप सिग्नल होते हैं, range one, range two, range three, range four. अब मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हूँ इस इंडिकेटर के बारे में। पहले मैं एक आर्टिकल लिख चुका हूँ ट्रेडिंग व्यू पे, बट यहाँ पर एक गलती कर दी, जो मैंने रेंज थ्री के बारे में बताया और रेंज फोर के बारे में बताया टोटली गलत बताया। मैंने बाद में इसे चेक करा, ये बिल्कुल गलत है। तो रेंज वन में ये लॉन्ग का सिग्नल देता है, ये चीज़ बिल्कुल सही है, आप यहाँ देख सकते हो। रेंज वन के अंदर ये लॉन्ग का सिग्नल देता है, रेंज टू के अंदर शॉर्ट का सिग्नल देता है, रेंज थ्री के अंदर लॉन्ग का सिग्नल देता है, रेंज फोर के अंदर शॉर्ट का सिग्नल देता है। अच्छा, ये चीज कैसे गलत है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले मैं आपको दिखा देता हूं। तो हम चार्ट पे चलते हैं। जैसे मैंने बोला वन बाय वन लूंगा मैं स्टॉक। अब मैं क्या करता हूं, इसके अंदर चारों रेंजों को ओपन कर देता हूं, वन टू थ्री फोर। जैसे मैं इस पर टिक करूंगा ये चारों रेंज ओपन हो जाएगी और जो भी रेंज बनी होगी वो आपके सामने शो हो जाएगी। तो मैंने ओपन कर दिया है। और जो कल का टाइम फ्रेम था, मतलब जो आज चौदह तारीख है, आप यहाँ देख सकते हो। आपको मेरे ख्याल से मैं इस पार्ट को कट कर दूंगा, स्क्रीन को कट कर दूंगा तो आपको तारीख नहीं दिखेगी। बट आज जो चौदह तारीख है इसके अंदर कोई भी यस बैंक के अंदर सिग्नल नहीं बना। बस ये ओ ओपनिंग रेंज का हाई है और ओपनिंग रेंज का लो है, मतलब जो फर्स्ट कैंडल का हाई फर्स्ट कैंडल का लो है, इसे हम सिग्नल नहीं कहते। ये बस एक बेसिक है कि हाँ, इससे हमें आइडिया लगता है कि हमें करना क्या है, तो इस पे नहीं करते। हम दूसरे स्टॉक पे आ जाते हैं जो सेवेंटी सेवन रुपीज़ का है, निफ्टी फिफ्टी के अंदर सेकंड स्टॉक। तो ये ओ एन जी सी है। तो इसके अंदर ये सेकंड रेंज बनी है। अब सेकंड रेंज कैसे बनती है थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। फर्स्ट रेंज होती है लॉन्ग, सेकंड रेंज होती है शॉर्ट। तो सेकंड रेंज का इसका लॉजिक ये है, जो हमारा ओपनिंग रेंज हाई है और ओपनिंग रेंज लो है, उसके बाहर जो कैंडल क्लोज होती है, ये आप देख सकते हो कैंडल क्लोज हुई, उसका हाई और लो कैलकुलेट करते हैं और उसके हाई लो को अगर वो क्रॉस करती है तो it's mean वहां पर हमारा सेकंड रेंज ब्रेकआउट होता है। तो जैसे ही क्रॉस करती है ऑटोमेटिक आपको सिग्नल मिल जाता है। इसके अंदर अलर्ट्स हैं, आप इसके साथ ऑटोमेशन ट्रेडिंग भी कर सकते हो। जैसे ही सिग्नल आएगा आपके ब्रोकर के पास आपका ऑर्डर चले जाएगा। तो अगर आप देखोगे, मैं इस लाइन को थोड़ा सा हटाता हूँ, मैं एक मिनट रुक जाइए, मैं इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ जिससे मैं आपको दिखा सकूँ। मैं व्हाइट कर देता हूँ। तो जैसे ही इधर सेकंड रेंज ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पर क्या हुआ, इनने सिग्नल दे दिया सेकंड रेंज, और उसके नीचे ही इस जो लाइन का लो था, एज एग्जांपल ये सौ रुपये था, तो इसका एक रुपये एक परसेंट कैलकुलेट करके इनने एक टेक प्रॉफिट लगा दिया, जो कि टारगेट हिट हो गया ओएनजीसी में। ये टीपी टू दिख रहे हो, टीपी टू का मतलब है रेंज टू का टारगेट हिट हो गया। अगर गलती से वापस रिवर्स हो जाती मार्केट तो ये रेंज टू का स्टॉप लॉस होता, तो रिवर्स नहीं हुई। अब इसके अंदर भी आपको एक चीज ध्यान रखनी है, मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो यहाँ पर हमें टारगेट अचीव हो गया। जो टेक प्रॉफिट है बाय डिफॉल्ट मैंने वन परसेंट लिया, आपकी मर्जी है, आप इसे कम भी कर सकते हो ज़्यादा भी कर सकते हो। मैंने एज ए एग्जाम्पल वन परसेंट लिया है। तो आपको अभी देखने को मिली रेंज टू, रेंज टू में किस तरीके से काम होता है। अब मैं एक एग्जांपल बता रहा हूं कि जैसे कि अगर आज ये होता है कि रेंज टू ब्रेकआउट होती, मार्केट थोड़ा सा रिवर्स होती और वापस इधर चली जाती, तो यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। इसे हमने स्टॉप लॉस बना रखा है। अगर आपको लगता है कि आपको इसको स्टॉप लॉस बनाना है तो आप इस पर अलर्ट्स लगा के ऑटोमेशन का कोड लगा सकते हो, तो आपका ऑर्डर एग्जिट हो जाएगा, ए, ए, मतलब आपकी पोजीशन क्लोज हो जाएगी। बट आप इससे स्टॉप लॉस नहीं लेना चाहते तो वो आपकी मर्जी है, बस अलर्ट्स मैंने बना रखा है। बस एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि जिस कैंडल पे रेंज ब्रेकआउट हुआ है उस कैंडल पे अगर ये स्टॉप लॉस को हिट करता है तो वहां अलर्ट्स नहीं आएगा, उसकी नेक्स्ट कैंडल पे अलर्ट्स आएगा, क्योंकि हम उस कैंडल को कैलकुलेट नहीं करवा पा रहे तो उस कैंडल पे अलर्ट्स नहीं आएगा, नेक्स्ट कैंडल पे अलर्ट्स आएगा। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। एंड उसी तरीके से अगर सेम कैंडल पे टारगेट हिट कर देता, वैसे तो सेम कैंडल पे टारगेट नहीं दिख रहा, अगर सेम कैंडल पे टारगेट हिट कर देता तो वहां पर भी नहीं आता। वैसे मैंने इस चीज को अवॉइड कर रखा है, सेम कैंडल के नीचे आपको लाइन नहीं दिखती, अगली कैंडल के नीचे लाइन दिखती है, जैसे कि आप देख सकते हो अगली कैंडल के नीचे लाइन दिख रही है। तो ये एक बताना, बताना था मुझे कि इस इंडिकेटर के अंदर ये एक चीज है। अच्छा, हमने देखा टारगेट हिट हो गया। अब आ जाते हैं 77 के बाद जो एक स्टॉक है आईओसी है, जो 86 रुपीज का है आज की डेट में, और हम अगर इस पर क्लिक करते हैं तो इस पे आए तो इसके अंदर देखिए कि आज का ओपनिंग रेंज हाई ये था और ओपनिंग रेंज लो ये था, इसके नीचे वाला मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ, opening range high opening range low. तो जैसे रेंज टू ब्रेकआउट हुई, मतलब नीचे वाली लाइन को बाहर क्लोज हुई कैंडल, तो उनने अपना एक हाई बनाया एक लो बनाया। ये आप देख सकते हो रेंज टू का हाई है और ये रेंज टू का लो है जो आप लाइन देख रहे हो। और जैसे इनने रेंज टू का हाई बनाया, अगली कैंडल ने क्या करा, रेंज टू का हाई टच कर दिया, क्रॉस कर दिया। It's mean यहाँ पर एसएल लिखा आया। तो इस तरीके से आपका एसएल हिट हो गया। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अगर आपने इस पे अलर्ट्स लगाया होता तो आपका टारगेट तो हिट नहीं होता, एसएल हिट होता, तो it's mean कि आपकी ट्रेड तो रेंज टू पे डल गई है। एज एग्जांपल हमारे सौ स्टॉक डल गए तो हमारा यहाँ स्टॉप लॉस हिट हो जाता। इस तरीके से इंडिकेटर काम करता है। अब आ जाते हैं हम तीसरे पे, जो एटी सेवन रुपीज का स्टॉक है। इसके अंदर रेंज टू का टारगेट हिट हो गया, मैं इसके बारे में बता चुका हूँ और मैं पहले से सोच के नहीं बैठा मुझे कैसे बताना है, तो इसलिए मुझे नहीं पता कि कौन सी ए, ए, स्टॉक के अंदर किस तरीके के सिग्नल है। तो मैं आपको अंदाजे से बताऊंगा कि हाँ आपको कौन कौन से देखने को मिल जाएंगे रेंज, कौन कौन सी रेंज देखने को मिल जाएगी। जो ज़्यादा दिख रही है आज, मैंने अभी पीछे चेक करा था तो रेंज टू ज़्यादा ब्रेकआउट हुए, इस मीन आज मार्केट बेरिश थी, बहुत ज़्यादा नीचे गई है मार्केट। मेरे को नहीं पता, मैंने लाइव नहीं था, बट जो इस तरीके से देखने को मिला रेंज टू के अंदर बहुत ज़्यादा टारगेट हिट हुए हैं।
अच्छा, हम गेल पे चलते हैं। गेल के अंदर भी रेंज टू पे टारगेट हिट हो गया एक परसेंट का। और फिर टाटा इस पे चलते हैं, टाटा मोटर पे। टाटा मोटर पे भी टारगेट हिट हो गया एक परसेंट का। नो रीपेंट इंडिकेटर है, आप देख सकते हो जो सिग्नल जहां बन गया है वो वहीं बनेगा। तो इस चीज से तो दूर, इस टेंशन से तो दूर हो जाइए कि हाँ ये इंडिकेटर रीपेंट होगा। अच्छा, इधर आ जाते हैं वेदांता पे। वेदांता के अंदर भी टारगेट हिट हो गया। अगर आप देखोगे तो टीपी टीपी टू लिखा आ रहा है, इसका मतलब रेंज टू का टारगेट हिट हो गया है एक परसेंट का। कोल इंडिया पे चलते हैं। कोल इंडिया के अंदर टारगेट स्टॉप लॉस हिट हुआ है और यहाँ पर रेंज थ्री भी बनी है। अब रेंज थ्री का सिग्नल नहीं बना, वो बात अलग है, पर अगर आप यहाँ पर देखोगे तो रेंज टू की लाइन ये थी जिसके अंदर रेंज टू ने क्रॉस होने पे सिग्नल दिया और जैसे वापस हुई रेंज टू ने अपना स्टॉप लॉस भी हिट करा दिया, पर रेंज थ्री की लाइन बन गई। अब रेंज थ्री कैसे बनती है मैं आपको बता दूं। ये इस लॉजिक पे बनाया इंडिकेटर, जब शॉर्ट होती है मार्केट और वापस रिवर्सल मारती है, मतलब बुलिश होने लगती है। एज एग्जाम्पल आज का हाई ये बना, लो ये बना फर्स्ट कैंडल का। जैसे लो के बाहर कैंडल ओपन हुई तो इनने अपना एक हाई और लो कैलकुलेट करा और रेंज टू ने अपना सिग्नल दे दिया जब लो को क्रॉस करा, इधर स्टॉप लॉस हिट हो गया। पर जैसे मार्केट वापस रिवर्स होती है और अपनी रेंज टू की लाइन से बाहर क्लोजिंग देती है, तो बाहर क्लोजिंग जैसे ही दी, इनने क्या करा, इसने है ना हाई और लो कैलकुलेट कर दिया। आप अगर यहाँ पर देखोगे तो इनने यहाँ क्लोजिंग दे रखी है, तो इनने रेंज थ्री का हाई और लो कैलकुलेट करा, एक लाइन डाली। अब ये सिग्नल का इंतजार कर रहा था जिसके अंदर अगर ये सिग्नल यूं वापस इधर क्रॉस कर देता इस लाइन को, तो यहाँ पर आपको एक सिग्नल देखने को मिलता है रेंज थ्री, जो कि नहीं हुआ। तो इसके अंदर आज स्टॉप लॉस हिट हुआ है रेंज टू का, और रेंज थ्री का सिग्नल हमें मिला ही नहीं। अब आ जाते हैं पावर ग्राइड पे। पावर ग्राइड पे जो सिग्नल मिला है रेंज टू का टारगेट हिट हो गया, आप देख सकते हो। हिंदुस्तान पे आ जाते हैं। मेरे को स्टॉक के नाम बोलने नहीं आते, हो सकता है मैं कोई गलत नाम बोल दूं, तो आप देख लेना, ऊपर देख लेना यहाँ नाम हिंदुस्तान नहीं है, इसका हिंडाल्को नाम है। तो मैं ज़्यादा स्टॉकों के बारे में जानता नहीं, तो इसलिए मैं ऐसे नाम ले रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देखोगे रेंज टू का जो ब्रेकआउट है वो टारगेट हिट हो गया। अब झील पे आ जाते हैं। झील पे आने के बाद भी यहाँ पर रेंज टू का टारगेट हिट हो गया। तो आज टारगेट काफ़ी ज़्यादा हिट हुए हैं और ये इंडिकेटर मैंने अभी तीन दिन पहले ही बनाया है, तीन चार दिन पहले। अगर मैं पोस्ट पे जाऊँ तो ये पोस्ट मैंने कब करा, बारह जुलाई को, और आज चौदह जुलाई, दो दिन हो गए, दो दिन बाद वीडियो बना रहा हूँ। अच्छा, एसबीआई पे आते हैं। एसबीआई के अंदर भी इसने टारगेट हिट कर दिया है रेंज टू का। रेंज टू मैं बोल रहा हूँ आज मार्केट लगता है बहुत ज़्यादा बेरिश थी जिसके अंदर टारगेट हिट हुए। अच्छा, अब एक रेंज फोर देखने को मिला है, इसका भी लॉजिक बता दूं। ये रेंज फोर का है और जिसके अंदर टारगेट हिट हुआ है, बहुत अच्छा। इसका लॉजिक ये है, थोड़ा सा ध्यान से देखना, अभी तक आपने रेंज टू देखा था, इसके अंदर ओपनिंग फर्स्ट कैंडल का हाई कैलकुलेट करके एक लाइन डाली पर्पल कलर की, और फर्स्ट कैंडल का लो कैलकुलेट करके एक लाइन डाली पर्पल कलर की। अब इसके अंदर क्या हुआ, जैसे ही हाई के ऊपर किसी कैंडल ने क्लोजिंग दी, उस कैंडल का हाई और उस कैंडल का लो कैलकुलेट करा। अगर ये हाई ब्रेक होता तो रेंज वन का सिग्नल बन जाता, बट इत्तेफाक की बात है कि जो हाई और लो कैलकुलेट करा था उसको क्रॉस नहीं करा तो रेंज वन का सिग्नल नहीं बना। पर यहां पर क्या है कि यहां पर एक चीज है कि जैसे ही ही जो रेंज वन की लो की लाइन थी उसके बाहर जो कैंडल क्लोज होगी उसके अंदर एक हाई और लो बन जाएगा, जो कि ऑरेंज कलर की लाइन है। इसके अंदर लाइनें बहुत ज्यादा हैं, तो जो पहले से इंडिकेटर यूज करना नहीं जानते उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, पर जो इंडिकेटर यूज करना जानते हैं, ट्रेडिंग भी यूज करना जानते हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसने एक ऑरेंज कलर की लाइन डाली और जैसे उस ऑरेंज कलर का लो टूटा तो ये रिवर्सल है, मतलब मार्केट बुलिश थी और वापस रिवर्स हुई, तो इसने रेंज फोर का सिग्नल दिया कि रेंज फोर आपकी यहाँ पर कंडीशन मैच हो रही है। जैसे सिग्नल दिया, अगर आप ऑटोमेशन ट्रेडिंग करते तो आपका ट्रेड डल जाता, और इनने एक परसेंट टारगेट भी कैलकुलेट कर दिया। अभी टारगेट कहाँ से चेंज करते हैं वो भी दिखा दूंगा। जैसे इनने कैलकुलेट करा, अगली कैंडल पे टारगेट हिट भी हो गया, यहाँ आप देख सकते हो रेंज फोर टारगेट हिट भी हो गया और इसने टारगेट अचीव कर लिया। अब मैं एक चीज और बता दूं, इसी के अंदर बिहाइंड रेंज टू भी बनाए, जो कि इसके बिहाइंड बनाए तो प्लॉट ने उसको ढक दिया है, मतलब हाइड कर दिया, जिसकी वजह से दिख नहीं रहा। तो अगर मैं इंडिकेटर की सेटिंग पे जाता हूं, ये सेटिंग पे गया और रेंज फोर को मैं हाइड करता हूं, तो आप देखोगे कि रेंज टू भी इसके अंदर बना था, जिसके अंदर इसने टारगेट हिट कर दिया। मतलब रेंज टू ने भी टारगेट हिट करा और रेंज फोर ने भी टारगेट हिट करा, मार्केट रिवर्सल थी। तो अगर आपको दो ट्रेड मिलती, दोनों की दोनों ट्रेड आपकी सही जाती। ये कौन सा अंबुजा सीमेंट है। तो अगर आपको टारगेट वगैरह चेंज करने हैं, इसके अंदर परसेंटेज से टारगेट होता है, बाय डिफॉल्ट एक परसेंट डाल रखा है, आप इसे चेंज कर सकते हैं इंडिकेटर की सेटिंग में जाके। तो हमने रेंज टू भी देख लिया, रेंज फोर भी देख लिया, रेंज टू भी देख लिया। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब आगे हम 95 के स्टॉक पे, तो मैं वॉच लिस्ट में थोड़ा सा नीचे करता हूँ। ये आईटीसी है, इसके अंदर भी टारगेट हिट हुआ है रेंज टू के अंदर। अब आ जाते हैं हम और नीचे, इसके अंदर आज कुछ देखने को मिला है, ये मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, जो कि रेंज थ्री बनी है इसके अंदर। अब ये इसने कैसे काम करा वो दिखा देता हूँ। तो जैसे आपको पता है मार्केट ओपन हुई यहाँ पर इस वर्टिकल लाइन पे, और इस वर्टिकल लाइन में जो फर्स्ट कैंडल थी उसका हाई ये रहा और लो ये रहा। तो रेंज थ्री कैसे बनती है अब दिखाता हूँ। तो जैसे ही रेंज हाई और लो बन गया, उसके बाद एक कैंडल बाहर ओपन हुई, जैसे कि आप देखते हो बाहर क्लोज हुई, सॉरी ओपन कह रहा हूं, बाहर क्लोज हुई, इनने रेंज टू की लाइन बनाई रेड कलर की, जिसके अंदर उसका हाई ये था और लो ये था। अब इसे इंतजार था रेंज टू के लिए ब्रेकआउट देने के लिए नीचे को कोई क्रॉस ओवर करे रेड लाइन को, लो को।
पर लो को किसी ने क्रॉस ओवर करा ही नहीं, तो रेंज टू नहीं बना। पर इत्तेफाक से क्या हुआ, जो रेंज टू का हाई था उसके बाहर क्लोजिंग दे दी एक कैंडल ने, जिसे इनने कैलकुलेट करा, करा और ब्लू कलर की एक लाइन डाली। और उसके अंदर क्या हुआ, उसके अंदर ब्लू कलर की जो लाइन थी रेंज थ्री की, उसको क्रॉस ओवर कर दिया, जो रेंज थ्री हमारी कंप्लीट होगी। तो इनने सिग्नल दिया रेंज थ्री। मैं थोड़ा सा इसे रिमूव करता हूं, तो अगर आप देखोगे तो रेंज थ्री का यहां पर सिग्नल आया और इसका जो एक परसेंट प्रॉफिट था वो कैलकुलेट होके आया यहां पर। ये वाली लाइन देख रहे हो, ब्लू कलर का, ब्लू कलर ही टेक प्रॉफिट है, और जो कि टच हुआ इधर, क्रॉस ओवर हुआ इधर, तो रेंज थ्री का टारगेट हिट हो गया यहां पर। और उसके बाद इनने रेंज वन का सिग्नल दिया। रेंज वन के अंदर आप देख सकते हो यहां पर एक रेंज वन का सिग्नल आया है, जिसके अंदर अपने इनने हाई को और लो को कैलकुलेट करा और उसके अंदर इसने क्या करा कि रेंज टू वन का सिग्नल आया, उसका टारगेट हिट नहीं हुआ, स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो इसी स्टॉक के अंदर रेंज थ्री का तो टारगेट हिट हो गया, रेंज वन का जो टारगेट था वो स्टॉप लॉस हिट हुआ, टारगेट हिट नहीं हुआ। तो आई आई होप आपको समझ आ रहा होगा। ये चीजें ना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, आपको बहुत ज़्यादा लर्निंग करनी पड़ेगी। मैं जब समझाता हूँ तो मुझे साफ पता चलता है कि यार मैं इतनी जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ, सामने वाला समझ भी नहीं पाएगा अगर वो एज अ बिगनर है। पर मैं क्या करूँ, समझाने के लिए तो मेरे को बताना पड़ेगा। तो मैं ये अज्यूम करके चलता हूँ कि आपको ट्रेडिंग व्यू की नॉलेज है। अगर आपको ट्रेडिंग व्यू की नॉलेज नहीं है तो मेरी वीडियो आपके किसी काम की नहीं है। तो सबसे पहले आप गूगल पर सर्च करिए ट्रेडिंग व्यू क्या है, उसकी नॉलेज गेन करिए। तो आ जाते हैं हम दूसरे स्टॉक पे। इस स्टॉक के अंदर क्या हुआ कि काफ़ी सारी रेंज बनी है, ए, मतलब रेंज टू भी बनी जिसके अंदर इसने ना स्टॉक टारगेट हिट करा और ना स्टॉक, मतलब सॉरी रेंज टू बनी ही नहीं, बस रेंज टू की लाइनें बनी थी। और इसके अंदर रेंज थ्री बनी जिसके अंदर इसने है ना ना टारगेट हिट करा ना स्टॉप लॉस हिट करा। पर अगर हम टेक्निकली देखें तो हम रेंज टू के अंदर इंटर होते हैं यहाँ पर रेंज थ्री के अंदर, और हम अभी मार्केट जब बंद हुई है उस टाइम मार्केट यहाँ थी तो लॉस में ही जाते। वो अलग बात है कि टारगेट स्टॉप लॉस इसमें हिट नहीं करा। अच्छा, आपके माइंड में एक बात आएगी यार इसके अंदर स्टॉप लॉस कितना आएगा, वो फर्स्ट कैंडल के गैप पे डिपेंड करता है, जो आपकी कैंडल की रेंज है वो कितनी ज़्यादा है। हो सकता है वो दस परसेंट की हो, पर हो सकता है वो वन परसेंट की हो, हो सकता है वो कम की हो, वो आपकी रेंज पे डिपेंड करता है। तो मैंने आपको काफ़ी सारी रेंज दिखा दी। इंडिकेटर ऐसा है, बहुत ही बढ़िया इंडिकेटर है। अगर आप इस पे बिलीव करके थोड़ी सी बैक टेस्टिंग करते हैं या पेपर ट्रेडिंग करते हैं तो आपको आइडिया लग जाएगा। पेपर ट्रेडिंग हमने टोटली फ्री कर रखी है एंड उसकी वीडियो भी मैंने अपने चैनल पे डाल रखी है। आप ऑटोमेशन में पेपर ट्रेडिंग कर सकते हैं और देख सकते हैं कि हाँ ये चीज़ें आपकी काम की है या नहीं है। उसके बाद आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, देन आप पे ऑटोमेशन से रियल ट्रेडिंग कर सकते हैं। आ जाते हैं हम इंडियन बुल्स हाउस पे।
और इसके अंदर भी टारगेट हिट हुआ है रेंज टू का। विप्रो पे आ जाते हैं, विप्रो के अंदर भी रेंज टू का टारगेट हिट हुआ है, बहुत ज़्यादा टारगेट हिट हुए हैं और वो भी रेंज टू के, इट्स मीन की मार्केट बेरिश थी। इधर भी ये कौन सा स्टॉक है, अदानी पोर्ट है, इसके अंदर भी टारगेट हिट हुआ है रेंज टू का। आ जाते हैं हम इधर, मैं आज का डाटा देख रहा हूँ, पीछे का डाटा आपको नहीं दिखा रहा, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी वीडियो। अच्छा, इसके अंदर क्या हुआ है, ये कौन सा स्टॉक है, टाटा स्टील स्टॉक है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम ले रखा है सब में, जितने भी मैंने आपको वीडियो दिखाई, वीडियो के अंदर बताए स्टॉक। इसके अंदर रेंज टू बना, रेंज टू का स्टॉप लॉस हिट हो गया और स्टॉप लॉस हिट हो गया और फिर रेंज थ्री बना और रेंज थ्री का भी स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो आपको डबल चोट लगती है यार, दो बार आपके स्टॉप लॉस हिट होते हैं। थोड़ा सा नीचे आते हैं, आईसीआई बैंक, इसके अंदर भी टारगेट हिट हुआ रेंज टू का। आ जाते हैं बीपीसीएल, इसके अंदर रेंज टू बनी और ना टारगेट हिट हुआ ना स्टॉप लॉस हिट हुआ। आप देख सकते हो टारगेट काफी दूर है और स्टॉप लॉस भी हिट नहीं हुआ, पर जब मार्केट बंद हुई आप प्रॉफिट में ही होते, प्रॉफिट में नहीं, नो लॉस नो प्रॉफिट में होते। एक्सिस बैंक पे आ जाते हैं, एक्सिस बैंक में भी टारगेट हिट हुआ एंड यूपीएल में आ जाते हैं, यूपीएल के अंदर टारगेट हिट नहीं हुआ और क्योंकि अगली ये आप देखोगे टारगेट लाइन तक आई थी, पर हमारी मैंने जैसे आपको बताया था नेक्स्ट कैंडल पे टारगेट कैलकुलेट करता है, हम सेम कैंडल पे नहीं कराते, तो अगली बार मार्केट ऊपर चलेगी, इस वजह से टारगेट हिट नहीं हुआ और इसके अंदर आप लॉस में जाते हैं। इसके अंदर आ जाते हैं सन फार्मा के अंदर, सन फार्मा के अंदर भी टारगेट हिट नहीं हुआ, रेंज टू ने सिग्नल दिया था, आपकी ट्रेड डल जाती। मैं टारगेट हिट नहीं हुआ या बोल रहा हूं तो इट्स मीन मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूं कि आप ऑटोमेशन से ट्रेडिंग कर रहे थे या पेपर ट्रेडिंग कर रहे थे, जो भी। आ जाते हैं इंडिस इस स्टॉक पे और इसके अंदर क्या हुआ, रेंज टू के अंदर टारगेट हिट हो गया। इंडसइंड बैंक है ये, और ये एम एन एम एम पे आ जाते हैं, महिंद्रा एंड महिंद्रा, इसके अंदर भी टारगेट हिट हो गया रेंज टू का। ये S C S C L पे आ जाते हैं, इसके अंदर क्या हुआ है कि आपको रेंज वन देखने को मिली, आप देख सकते हो रेंज वन ने सिग्नल दिया एंड उसका स्टॉप लॉस हिट हुआ तो मार्केट रिवर्स हुई, मार्केट रिवर्स हुई तो मार्केट रिवर्स होके इनने क्या करा, इधर है ना मेरे ख्याल से रेंज फोर भी बनना चाहिए था, वो फोर क्यों नहीं बना, आई आई डोंट नो, अभी मैं चेक करूंगा बाद में, एक बार मैं इसे हटा के देख लेता हूं रेंज टू को कि रेंज फोर बना है कहीं, इसके बिहाइंड तो नहीं है, वन सेकेंड। तो इधर रेंज टू का टारगेट हिट तो हो गया, पर रेंज फोर भी बनना चाहिए था, वो क्यों नहीं बना, वो नहीं। अच्छा रेंज फोर मैंने हाइड कर दिया, सॉरी मैंने इसे ऑन नहीं कर रखा था तो इसलिए शो नहीं हो रहा था। इसके अंदर है ना बाय डिफॉल्ट आप जो ऑन करना चाहते हो उसको ऑन कर सकते हो। मैं तो बोलूंगा सारी रेंज पे अपने ऑर्डर लगा दीजिए और देखिए कि हाँ कौन सी रेंज आपकी टारगेट हिट हो रही है। तो इसके अंदर देखिए रेंज वन का टारगेट भी हिट हो गया, सॉरी रेंज फोर का भी टारगेट हिट हो गया, रेंज टू का भी टारगेट हिट हो गया। जिसका टारगेट हिट होगा उसके ऊपर टीपी फोर लिखा आ रहा है, इसका मतलब रेंज फोर है, और टीपी टू है तो इसका मतलब रेंज टू है। तो दोनों के टारगेट हिट हुए। अब इस पे आ जाते हैं, इसके अंदर कोई ट्रेड ही नहीं मिली, रेंज थ्री की ट्रेड मिली जिसके अंदर टारगेट तो हिट नहीं हुआ। एंड इसका टारगेट कहां पर है, इसका टारगेट ही नहीं दिख रहा मेरे को, कितनी दूर है।
एक बार मैं देख लेता हूँ फिर से, मैंने कोई गलती तो नहीं कर दी, क्योंकि इसका टारगेट ही नहीं दिख रहा कि टारगेट लाइन कहाँ है। नहीं अभी दिख भी नहीं रहा, इसे भी मैं चलो बाद में देखता हूँ क्यों नहीं दिख रहा इसका टारगेट लाइन। और इसकी टारगेट लाइन आई थिंक इसके पीछे हाइड हो गई, इस लाइन के पीछे हाइड होगी, तो मैं अभी देख लेता हूँ। मैं अगर orb की लाइन को हटाता हूँ तो orb के पीछे भी लाइन नहीं दिख रही मेरे को, तो इसकी टारगेट लाइन पता नहीं क्यों नहीं शो हो रही, पर बाद में देखेंगे। orb की लाइन लगा देते हैं। ये स्टॉक है टेक महिंद्रा, बाद में देखूंगा मैं कि हाँ इसमें लाइन क्यों नहीं शो हो रही। अच्छा, शिल्पा के अंदर आ जाते हैं तो इसके अंदर देखेंगे कि रेंज फोर का टारगेट हिट हो गया और रेंज टू का टारगेट हिट नहीं हुआ, पर रेंज टू के अंदर जो एंट्री ली थी उसके अंदर भी आप प्रॉफिट में रहते हैं। अच्छा, इन्फी पे आ जाते हैं, इसके अंदर भी आपके पास रेंज टू का टारगेट हिट हो गया, पर इधर क्या हुआ, पहले स्टॉप लॉस हिट हुआ फिर टारगेट हिट हुआ है। इसका मतलब आप लॉस में रहते हैं, क्योंकि आप रेंज टू के साथ इंटर तो हो जाते और स्टॉप लॉस हिट हो जाता तो आपकी ट्रेड क्लोज हो जाती। तो रेंज फोर पे जब सिग्नल आता तो आपके पास स्टॉक होते ही नहीं, तो आप बेचते क्या, तो आप बेच नहीं पाते, इसका मतलब लॉस में ही हो। इस पे आते हैं, इसके अंदर काफी सारी रेंज बनी, रेंज वन बनी उसका स्टॉप लॉस हिट हुआ, रेंज फोर बनी उसका टारगेट हिट हुआ, अगर आप देखोगे तो टारगेट ये रहा, और रेंज टू बनी उसका स्टॉप लॉस हिट हुआ। तो मतलब एक ही दिन के अंदर तीन रेंज बनी जिसके अंदर दो के स्टॉप लॉस हिट हो गए और एक का टारगेट हिट हुआ। और आ जाते हैं आगे लुपिन, इसके अंदर भी स्टॉप लॉस हिट हुए, रेंज वन का स्टॉप लॉस हिट हुआ, रेंज फोर का स्टॉप लॉस हिट हुआ। एलटी पे आ जाते हैं, एलटीपी के अंदर रेंज, रेंज टू और रेंज फोर दोनों बनी, दोनों के टारगेट हिट हुए। अगर आप देखोगे तो यहां पर रेंज टू का भी टारगेट है और रेंज थ्री का भी टारगेट है। मैं एक बार इसे कर, सॉरी रेंज फोर का भी टारगेट है, क्योंकि इसके पीछे ही रेंज टू लिखा हुआ है, जो कि आपको नहीं दिख रहा, मुझे अभी दिख रहा है। तो इस तरीके से ये इंडिकेटर काम करता है। थोड़ा सा मैं आपको इसका बेसिक बता देता हूँ कि इसमें अलर्ट्स वगैरह कैसे लगाए जाते हैं। जैसे कि एक मैं स्टॉक खोल लेता हूँ कोई भी, इसके ऊपर मैं लाइव ट्रेड भी करके दिखाऊंगा। जैसे मुझे अलर्ट्स लगाने हैं, अब यहाँ पर डिपेंड आपके आईक्यू लेवल पे डिपेंड करता है कि आप किस टाइप के अलर्ट्स लगाना चाहते हो। अगर मैं आपके बदले होता तो मैं क्या करता, मैं रेंज वन रेंज टू एक एक करके टारगेट नहीं लगाता कि हाँ भाई ये मेरी रेंज है। मैं क्या करता, अलर्ट्स के आइकन पे क्लिक करता, इंडिकेटर का नाम लेता और यहाँ पर मैंने पहले से ही इसके अंदर ऑल रेंज, ये आप देख सकते हो फिफ्टीन नंबर का एक अलर्ट्स है जिसके अंदर मैंने लिखा ऑल रेंज, सॉरी फोर्टीन नंबर का एक अलर्ट है जिसके अंदर रखा ऑल रेंज। मैं इसे ट्रिगर कराता, इसके अंदर क्या होता, जितनी भी मेरी रेंज है सब पे अलर्ट्स आने पे मेरे ऑर्डर लगते। तो मैं जो भी अपनी क्वांटिटी डालता कि भाई हंड्रेड ऑर्डर लगे तो हंड्रेड स्टॉक के जितनी भी रेंज आती है उसके ऑर्डर लगते हैं। इसी तरीके से मेरा ये एक अलर्ट्स हो गया। एंड दूसरा अलर्ट्स बनाता ऑल टीपी, ये मैं ऑल ऑल रेंज के टीपी ले लेता, जितने भी मेरे टीपी हिट होंगे इसके अंदर मैं क्लोज पोजीशन डालता तो मेरी एग्जिट हो जाती।
और उसके बाद मैं बनाता ऑल रेंज एसएल, ये सोलहवें नंबर का अलर्ट्स हैं, तो जितने भी एसएल होते हैं वो भी हिट हो जाते हैं। तो इस तरीके से मैं ये चीज़ें बनाता, पर मैंने इस पर कभी लाइव काम नहीं करा। दो दिन पहले इंडिकेटर बनाया है और एक दिन मैं इसकी वीडियो भी बना दूंगा लाइव ट्रेडिंग की। आठ दस स्टॉक सेलेक्ट करूंगा और उस पर ये लगाऊंगा और लाइव बना के दिखा दूंगा। अभी की वीडियो भी काफ़ी लंबी हो गई। इस इंडिकेटर की एक्सेस लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, हमारे NextLevelBot पे अकाउंट बना के आपको यहाँ पर एक इंडिकेटर पैनल दिखेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर मैं लॉगिन ही हूँ पहले से, ये इंडिकेटर रिक्वेस्ट है, इस पर क्लिक करोगे तो अगर आप लॉगिन हो, आपका अकाउंट है तो आपको ये दिखेगा। यहाँ पर काफ़ी सारे इंडिकेटर दे रखे हैं और आप तीन इंडिकेटर के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो। तो इस इंडिकेटर का नाम आपको दूसरे पेज पे मिल जाएगा, दूसरे पेज पे आपको ये मिलेगा, किस नाम से बता देता हूँ मैं, ये रहा एडवांस मल्टी ब्रेकआउट orb, इस इंडिकेटर का नाम ये। तो आप इधर अपना रिक्वेस्ट पे क्लिक करके अपने ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम डालेंगे। काफी लोग मेल आईडी डाल देते हैं, मैं परेशान हो गया हूं डिलीट कर करके। यूजर नेम डालेंगे, देन आपको एक्सेस मिल जाएगी 24 टू 48 आवर के अंदर। तो thank you for watching this video and bye. और मैं अभी भी आपसे कहना चाहता हूं कि पेपर ट्रेडिंग करें, टोटली फ्री है, और फिर अपने कॉन्फिडेंस को बिल्ड करें। Thank you for watching this video and bye.